Hlo Dear Students, welcome back to my channel ScholarshipTutor। जैसा कि आपने हमारे मानसिक योग्यता परीक्षा के पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो देख लिए होंगे, जिसमें हमने मानसिक योग्यता परीक्षा के 35 प्रश्नों पर विशेष रूप से चर्चा की है। तो जिन विद्यार्थियों ने हमारे पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो मानसिक योग्यता परीक्षा के नहीं देखे हैं, वो प्लीज़ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाकर क्लिक करके हमारे प्लेलिस्ट में जाकर उन दोनों पार्ट वीडियोस को देख लें, मैट वन और मैट टू। तो चलिए बिना टाइम गवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। और आपसे मेरा निवेदन होगा कि आप कृपया करके इस वीडियो में अंत तक बने रहें, ताकि आपको एक एक प्रश्न दिमाग में फिट हो जाए और आप NMMS 2022 परीक्षा में अच्छा नंबर ला सकें। तो चलिए बिना टाइम गवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आपको प्रश्न हल करने से पहले यहाँ दिए गए निर्देश को पढ़ लेना चाहिए। तो देखिए, प्रश्न 36 से प्रश्न 45 तक के लिए हमें कुछ निर्देश दिए गए हैं जिसका हमें पालन करना है। तो आइए क्या निर्देश दिए गए हैं देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों में संख्याओं के पैटर्न का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और इसके बाद प्रश्न चिन्ह के स्थान पर लुप्त संख्या को चुनें। तो हमें यह बताया जा रहा है कि जहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है वहाँ पे हमें संख्या ज्ञात करना है कि क्या संख्या होना चाहिए, वो भी एक पैटर्न फॉलो करेगा। ठीक है, तो देखिए हम प्रश्न 36 को कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए हमारा ये रहा प्रश्न 36। देखिए हमें ऐसे प्रश्नों में सबसे पहले देखना होता है कि इसमें सबसे पहला वाला त्रिभुज में देखिए कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। सबसे बड़ी संख्या हमारे पास हो गई 48, ठीक है, सॉरी सबसे बड़ी संख्या 48, ठीक है, सबसे बड़ी संख्या 48 हो गई और छोटी छोटी संख्याएं हो गई 8, 4 और 3। तो देखिए हमें किसी भी प्रकार, चाहे गुणा करके हो, भाग करके या जोड़ के या घटाव करके, कैसे भी हमें इन छोटे छोटे अंकों से 48 लाना है। देखिए सबसे पहले हम देखते हैं किस प्रकार लाएंगे। ओके, तो चलिए देखते हैं, रुकिए इसको मैं हटा देता हूँ, आप लोगों को परेशानी हो रही होगी। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार लाएंगे। सबसे पहले आप 8 को 4 से गुना कीजिए, ठीक है, आठ चौक आठ को 4 से गुना कीजिए, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस को फिर 3 से गुना कीजिए, गुना, ठीक है, बत्तीस को 3 से गुना कीजिए तो हो जाएगा छियानवे, छियानवे को आप 2 से भाग दे दीजिए, ठीक है, तो आ जाता है 48। ठीक इसी प्रकार आपको इसमें भी करना है, जैसे दूसरे वाले त्रिभुज में। रुकिए इसको हम हटा देते हैं पहले, जिससे आप लोगों को परेशानी ना हो।
तो चलिए हम दूसरे वाले त्रिभुज में चलते हैं। देखिए सबसे पहले आप सात को दो से गुना कीजिए, तो सात को दो से गुना करते हैं तो आ जाता है चौदह। चौदह को पाँच से गुना कीजिए, फिर चौदह को पाँच से गुना कीजिए तो आ जाता है सत्तर। जिस प्रकार हमने उसमें छियानवे को दो से भाग दिया था, उसी प्रकार हम सत्तर को दो से भाग दे देंगे तो आ जाएगा पैंतीस। ठीक है, आ जाता है पैंतीस। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू पैंतीस। ठीक है, आशा करता हूँ समझ गए होंगे। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न संख्या सैंतीस। तो देखिए इसमें हमें ज्ञात करना है ये क्वेश्चन मार्क, यहाँ पे जो है क्वेश्चन मार्क वो हमें ज्ञात करना है, यहाँ पे क्या होगा। ठीक है, तो देखिए देखिए सबसे पहले बारह अठारह तीस, तो आप बारह को अठारह से जोड़िए, बारह और अठारह हो जाते हैं तीस, तीस को फिर तीस से जोड़ दीजिए तो हो जाते हैं साठ। और आप ध्यान दिए होंगे कि साठ छः से भाग लग जाता है, छः दहिक साठ, तो लग जाता है भाग, हो गया ओके। मतलब डिविजिबल संख्या होनी चाहिए, उसमें भाग लगने वाली संख्या होनी चाहिए। उसी प्रकार अगले में देखते हैं, बत्तीस को सोलह से जोड़िए तो हो जाता है अड़तालीस, फिर अड़तालीस को चालीस से जोड़िए तो हो जाता है अट्ठासी, यानी कि आठ से अट्ठासी लग जाता है, ग्यारह अठे अट्ठासी। ठीक उसी प्रकार अगले वाले में देखिए जो हमें निकालना है, क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है जहाँ पे, देखिए छत्तीस को अठारह से जोड़िए तो हो जाता है चौवन, चौवन को फिर सत्ताईस से जोड़िए तो हो जाता है इक्यासी। तो हमें यह ज्ञात करना है, इक्यासी हो जाता है, ठीक है, इक्यासी आया जोड़ने पर। तो इस ऑप्शन में से हमें देखना है कि कौन इक्यासी से भाग लग सकता है, कौन सी संख्या इक्यासी से भाग लग सकती है। ठीक है, तो देखिए छः से नहीं लगेगा इक्यासी में, नौ से लग जाएगा, तो हमारा option number two correct answer हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। तो देखिए प्रश्न संख्या अड़तीस में सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे पाँच को हम चार से गुना करते हैं, पाँच को हम चार से गुना कर देते हैं, गुना तो हो जाता है बीस। ठीक है, ठीक उसी प्रकार आप देखिए बीस हो जाता है, आठ को तीन से गुना करते हैं आप तो हो जाता है चौबीस। ठीक उसी प्रकार नौ को चार से गुना कीजिए, ठीक है, तो हो जाता है छत्तीस। तो हमारा ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन सही। ठीक है, ये बहुत आसान था। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न संख्या उनचालीस।
प्रश्न संख्या उनचालीस पे चलते हैं। तो चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर उनचालीस। देखिए इसमें सबसे पहले वाले सर्कल पर ध्यान देते हैं, सबसे पहला गोलाकार। देखिए इसमें जैसे है बीस को हम तीस से जोड़ते हैं, बीस को दस से जोड़िए सॉरी, तो हो जाता है तीस। ठीक है, तो हम जानते हैं छः पंचे तीस होता है, तो छः को हम पाँच से गुना किए तो आ गया तीस। ठीक है, उसके बाद फिर अगले प्रश्न पर देखिए, जैसे बीस को हम पंद्रह से जोड़ते हैं तो हो जाता है पैंतीस, सात पच्चे पैंतीस होता है। ठीक उसी प्रकार अगले पैटर्न पर देखेंगे हम, बीस को पच्चीस से जोड़िए तो हो जाता है पैंतालीस। तो हमें ऐसा संख्या ज्ञात करना है जो पैंतालीस से पाँचवें बार में आ जाए, तो नौ पच्चे पैंतालीस होता है, तो ऑप्शन नंबर तीन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न नंबर चालीस। देखिए प्रश्न नंबर चालीस, देखिए ये जो प्रश्न नंबर चालीस जो है ये एक गलत प्रश्न है, क्योंकि इसमें कोई भी पैटर्न नहीं लग रहा है, गलत प्रश्न। क्योंकि देखिए साबित भी आपको करके दिखा देते हैं, जैसे पंद्रह दस पच्चीस होता है, पच्चीस पंद्रह क्या होता है, पच्चीस पंद्रह हो जाता है आपका चालीस। तो देखिए चालीस है नहीं यहाँ पे, यहाँ पे तो एक सौ दिया हुआ है, कोई रिलेशन बनता नहीं है। अगर यहाँ पे होना चाहिए था चालीस, ये ऑप्शन गलत है। ठीक है, आपको हम बता दे रहे हैं। उसके बाद फिर देखिए पैंतीस को हम बीस से जोड़ते तो हो जाता पचपन, ऐसे ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट होता, लेकिन ये क्वेश्चन ही गलत है हमारा। ठीक है, तो इस पर ध्यान नहीं देना है। हम चलते हैं अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर इकतालीस। देखिए प्रश्न नंबर इकतालीस में आपको एक सर्कल दिया हुआ है, वृत्त। तो देखिए वृत्त में क्या है, एक से दो हो गए, दो से तीन, तीन से पाँच हो गया, पाँच से आठ, फिर क्वेश्चन मार्क। तो देखिए इसमें आप ध्यान दीजिए कि इसमें देखिए जैसे आठ कैसे आया, देखिए पाँच तीन आठ ऐसे भी आता है, पाँच तीन आठ, लेकिन इस प्रकार आया है आठ। देखिए पाँच एक छः, छः दो आठ। ठीक उसी प्रकार क्वेश्चन मार्क को निकालने के लिए हम देखिए क्या करेंगे, ई निकालने के लिए सबसे पहले हम जोड़ेंगे, देखिए आपको दिखाते हैं। सबसे पहले आप आठ को तीन से जोड़िए तो हो जाता है ग्यारह, ग्यारह एक बारह, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह एक बारह। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं।
प्यारे विद्यार्थियों, हम आपके लिए कई प्रश्न अभी तक हल किए, तो आपके लिए हम प्रश्न नंबर बयालीस आपके लिए हम छोड़ दे रहे हैं। कमेंट सेक्शन में इसका सॉल्यूशन आप हमें भेजिएगा ताकि हम समझ सकें कि आप सही ढंग से हमारे प्रश्नों को समझ रहे हैं, हमारे द्वारा हल किए गए प्रश्नों को समझ रहे हैं। तो चलिए प्रश्न बयालीस आप बना लीजिएगा, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको सुविधा हो सकते हो सके बनाने में। तो चलिए प्रश्न नंबर तैंतालीस पर चलते हैं। प्रश्न नंबर तैंतालीस में आप सबसे पहले देखें तो ये बहुत आसान है। देखिए इस प्रकार का भी रिलेशन आपको कभी-कभी देखने को मिलेगा। देखिए आपको हम सही ढंग से बताते हैं। देखिए जैसे पाँच सौ से छः सौ हो गया इस डब्बे में, तीन सौ से चार सौ हो गया, तो इस डब्बे में क्या हो जाएगा एक सौ से दो सौ। तो हमारा ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा दो सौ। ठीक है, ये बहुत आसान था। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न नंबर चौवालीस। प्रश्न नंबर चौवालीस में देखिए आप कि एक स्क्वायर दिया है, उसमें कई सारे नंबर हैं और हमें क्वेश्चन मार्क पर क्या देना है यही हमें निकालना है। तो चलिए इसका हम सॉल्यूशन देखते हैं। देखिए हमें इस प्रश्न का रिलेशन मिल गया है। देखिए आपको हम बताते हैं किस प्रकार इस प्रश्न को सॉल्व करना है। तो देखिए आप सबसे पहले यहाँ ध्यान दीजिए कि चार चार दूनी आठ होता है। देखिए इस पैटर्न पे, सॉरी सही ढंग से हम नहीं बता पा रहे हैं। देखिए चार को दो से गुना करेंगे, चार दूनी आठ हो जाता है, फिर तीन दूनी छः हो गया, ई पैटर्न पे मिलाइए, फिर दो दूनी चार हो गया, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा पाँच दूनी दस। तो हमारा ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये बहुत आसान था। दो दो से जैसे तीन दूनी छः हो गया, चार दूनी आठ, उसी तरह पाँच दूनी दस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर पैंतालीस। पैंतालीस में सभी संख्याओं को जोड़ दिया गया है केवल। देखिए जैसे हो गया चार दो छः, छः तीन नौ, नौ पाँच चौदह, पहले वाले में देखिए इसमें चार दो छः, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह। ठीक उसी प्रकार इसमें देखिए तीन छः तीन नौ, नौ चार तेरह, तेरह पाँच अठारह। उसी प्रकार इसमें देखिए क्या होगा फिर, देखिए चार सात चार ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह छः बाईस। तो ऑप्शन नंबर एक हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उसे उठा सके और आप NMMS 2022 परीक्षा में अच्छा स्कोर कर पाए। और जो विद्यार्थी इस Channel पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ हमारे Channel को SUBSCRIBE करके BELL ICON दबा के रखें ताकि आप एक भी अपडेट्स मिस ना कर सके। ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक बटन पे क्लिक करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।